अब हमारा एक्जाम कल है कल इस ताइम हम एक्जाम में होंगे तो आज हमें बड़ी चिंता हो रही है और आपको चिंता नहीं करने है दोस्तों जब भी ऐसा लगे लंबी लंबी सासे लो चिंता कम हो जाती है और मेडिटेशन करने के लिए जब भी आपको टेंशन हो रही है आज पूरे दिन बर में आख बंद करो वाइट एपरिन में अपने अपको अपने फेवरेट कॉलेज के अंदर फील करो कि आप वहां पहुंच गए हैं ऐसी ऐसी बाते सोचो आज की दिन दूसरी बात में यह कह रहा था कि चिंता मत करो अपने आप से जो आप अपने आप पढ़कर आयो यानि आप खुद पर विश्वास रखो एलन पर विश्वास रखो मुझ पर विश्वास रखो आपको जो पढ़ाया गया उस पर विश्वास रखो भरोसा रखो कि आपने बहुत पढ़ा है यह बिल्कुल मत सोचना कि एम्स इस बार मर्ज हुआ है तो पेपर बहुत टफ आने वाला है जी नहीं हां बहुत इजी नहीं आएगा आप एवरेज पर मान कर चलें या पेपर अपने हाथ में नहीं है बट हमने प्रेक्टिस जो करी है वो हमारे हाथ में हम अब एक्जाम के बाद ही हम किसी फ्रेंड से बात करेंगे कोई डिसकेशन नहीं मैंने इतना पढ़ लिया नहीं पढ़ लिया ना छोड़ो ठीक है बहुत ज्यादा चाय कोफी ना पियें क्योंकि यसा लगता हमें कि यसा करने से हमारा दिमाब बहुत कंप्यूटर की तर च पूरा साथ से आठ गंटे का नींद आपको आज रात को लेना है ठीक है अच्छे से सोएं और रात को सोने से पहले जब आप बैड परें तो आप गौड से प्रियर करें अल्ला से रिक्वेस्स करें कि जितना भी हो मेरा अच्छा जाए मैंने बहुत महनत करी है मुझे मेरे महनत के अकॉर्डिंग मेरे रिजल्ट दे जाना बस मैं आपके सपूर दोकर के सो जाओ बिल्कुल रिलेक्स हो जाओ ठीक है सेंटर पर जाओ उससे पहले भी आपको किसी से यानि सेंटर पर गए वाँ खड़े वाँ दोस्त मिले उनसे डिस्क्रें तूने ये कर लिया बिल तो डेफिनेटली आप जीतोंगे और ये सिर्फ आज हमारे पास लास्ट दे बचा है कर लो सब अच्छा होगा ओल दी वेस्ट हम सब आपके साथ है टीम इंडिया टीम एलन आपके साथ है ओल दी वेस्ट